ओम शांति। जैसे अन्य विद्यालयों में विभिन्न विषय पढ़ाए जाते हैं, वैसे इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में भी मुख्य रूप से चार विषय पढ़ाए जाते हैं। पहला Adhyatmik gyan, दूसरा सहज योग अर्थात Meditation, तीसरा है दिव्य गुणों की धारणा और चौथा है ईश्वरीय सेवा। पहला Adhyatmik gyan, इसके अंतर्गत आत्मा का यथार्थ ज्ञान, परमात्मा का संपूर्ण परिचय, कर्मों की गुह्य गति का ज्ञान, समय की गुह्य गति का ज्ञान आदि अनेक आध्यात्मिक सिद्धांतों का स्पष्टीकरण किया जाता है। उसकी उपयोगिता में एवं जीवन में आत्मसात करने की विधि को स्पष्ट किया जाता है। इससे जीवन से कुरीतियों का उन्मूलन किया जा सकता है। इस पढ़ाई का लक्ष्य यही है, मनुष्यों को यथार्थ आध्यात्मिक समझ देकर उसके जीवन में सकारात्मक जीवन जीने की कला सिखाते हुए उसके जीवन को श्रेष्ठ दिशा देना। दूसरी पॉइंट सहज राजयोग या Meditation. इसमें ध्यान की यथार्थ विधि स्पष्ट की जाती है, जिससे व्यक्ति अपने जीवन में एकाग्रता को विकसित कर सके, क्योंकि किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए एकाग्रता की बहुत आवश्यकता होती है। मनुष्यों की यही तो सबसे बड़ी शिकायत रहती है कि मन बहुत चंचल है और एकाग्र नहीं होता। राजयोग मन को सकारात्मक सोचने की कला सिखाकर मन को मित्र बनाने की कला सिखाता है। तीसरी पॉइंट है दिव्य गुणों की धारणा। यह विषय प्रैक्टिकल विषय है। आज मनुष्य में जिन गुणों का या मूल्यों का हास्य हो गया है और जीवन काम क्रोधादि विकारों से ग्रस्त है, उन मूल्यों को कैसे वापस जीवन में लाकर इस अमूल्य जीवन को मूल्यवान बनाया जाए।
दिव्य गुणों की धारणा से व्यक्ति के जीवन में अच्छे संस्कारों की समृद्धि आती है, जिससे एक सभ्य समाज का निर्माण होता है। चौथा है ईश्वरीय सेवा। आज दुनिया में अनेक प्रकार से समाज सेवा का कार्य चलता है, लेकिन जैसे एक व्यक्ति एक पेड़ के पत्ते पत्ते को पानी देता है तो वह पेड़ सूखता ही जाता है। कारण यही है कि उसने जड़ों को पानी नहीं दिया। इसी प्रकार आज की समाज सेवी संस्थाएं अनेक प्रकार की चीज़ें देकर बाह्य रूप से सेवा करती है, लेकिन फिर भी व्यक्ति के जीवन में गरीबी बढ़ती ही जाती है, क्योंकि आज व्यक्ति के जीवन में पैसे की गरीबी नहीं है, लेकिन अच्छे संस्कारों की गरीबी है, श्रेष्ठ चरित्र की गरीबी है। Brahmakumaris राजयोग Meditation द्वारा उनमें शक्ति भरकर उनकी कमजोरियों को मिटाने की सेवा करती है, जिससे व्यक्ति अपने जीवन में सशक्त बन सके। मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती एवं पिताश्री जी के अव्यक्त होने के पश्चात परम श्रद्धेया दादी प्रकाश मणि जी इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की दूसरी मुख्य प्रशासिका बनी और उनके नेतृत्व में इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति होती रही। सन 2007 तक विश्व के 130 देशों में BrahmaKumaris की शाखाएं स्थापित हुई। सन 2007 में पवित्रता की प्रतिमूर्ति दादी प्रकाश मणि जी के अव्यक्त होने पर आदरणीय पूजनीय दादी जानकी जी वर्तमान समय में इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की मुख्य प्रशासिका है और अतिरिक्त मुख्य प्रशासिका परम श्रद्धेय आदरणीय दादी हृदय मोहिनी जी है। वर्तमान समय आपके ही नेतृत्व में इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की सेवाएं लगभग 138 देशों में चल रही है। ओम शांति।